अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel Ammi ki Easy Recipes. So friends, आज मैं आपको ये डिलीशियस सी रेसिपी बताऊंगी बनाना बहुत ही सिंपल तरीके से। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कप मैदा लिया है, जिसकी हम बनाएंगे नान बहुत ही सिंपल तरीके से। फ्रेंड्स, पूरी एक प्रॉपर थाली बताऊंगी आपको कैसे बनाना है। तो मैंने एक कप लिया है मैदा और उसी कप में हम पानी ले लेंगे मैंने मैनेजमेंट के लिए। मैंने यहाँ पे एक कप मैदा लिया है, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच से थोड़ा सा कम बेकिंग सोडा, दो बड़े चम्मच दही खूब अच्छे से और उसे खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स हमें इसका एक सॉफ्ट सा डो बनाना है। फ्रेंड्स, जिस कप में हमने मैदा लिया था उसी मेजरमेंट के हिसाब से हम पानी लेंगे अपना और खूब अच्छी तरीके से उससे मिला लेंगे और खूब एकदम सॉफ्ट था। जैसे हम नॉर्मली डो लगाते हैं आटे का, हमें बिल्कुल ही वैसे उसका डो लगाना है। फ्रेंड्स, पानी धीरे धीरे डालिएगा ताकि आपको अंदाज़ मिलता रहे कि कैसे आपको यूज़ करना है, वरना गीला हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। फ्रेंड्स, ये हमारा डो रेडी हो चुका है। अब हम इसे हल्का सा ऑयल लगा के एक से डेढ़ घंटे के लिए ढक कर रखने वाले हैं ताकि ये अच्छे से हो जाए। फ्रेंड्स, ये कुछ टाइम बाद देखिए एकदम सॉफ्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। अब हमें इसकी बना लेनी है लोई और हमें इसे इकट्ठे करके कि जितना भी आपको चाहिए उस हिसाब से, रोटी के हिसाब से हम लेंगे। जितनी बड़ी आपकी यहाँ रोटी बनती होगी उस हिसाब से आप लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मैं इसकी एक लोई पूरी तैयार कर लेती हूँ। ये हमारी लोई एकदम रेडी हो चुकी है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इस्तेमाल किया है, मैं मैदा नहीं यूज़ कर रही हूँ इसे स्प्रिंट करने, अगर मैदा हो तो वो भी डाल सकती हैं। यहाँ पे मैंने लिया है मकई का आटा, अगर आपके पास हो तो ठीक है, नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप नॉर्मली मैदा भी यूज़ कर सकती हैं। जिस भी शेप में आपको बनाना है, अब शेप वैसे इस पर कोई मैटर नहीं करता क्योंकि हम इसे काट के यूज़ करेंगे जब इसे हम बना लेंगे। तो जिस भी शेप का आपको बनाना हो आप बना लीजिएगा। फिर हम इस पर धनिया स्प्रिंट कर देंगे और हम इसमें थोड़ा सा सौंफ और मंगरेल भी ऐड कर देंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा इसे बेलन से इसे चला देंगे और इसे अंदर तक जाने देंगे। फिर नीचे साइड में हम थोड़ा सा इसमें पानी लगा के इसे खूब अच्छी तरीके से सेक लेंगे। फ्रेंड, नॉन स्टिक मत लीजिएगा।
फ्रेंड्स, नॉन स्टिक तवा मत लीजिएगा, क्योंकि अगर उसमें पानी लगा के आप डालेंगी तो वो नहीं चिपकेगा। नॉर्मली जिसमें हम रोटी बनाते हैं हमें वही तवा चाहिए। और हमें इसको खूब अच्छे से पानी लगा के हम डालेंगे तो फिर वो गिरेगा नहीं और हम पलट पलट के खूब अच्छी तरीके से, भट्टी तो हमारे पास होगी नहीं तो ज़ाहिर सी बात हम गैस पे ही बनाने वाले हैं इसे। तो डिलीशियस सी रेडी हो चुकी है फ्रेंड्स, ज़्यादा हमें जलाना नहीं है इसे। और अब हम इसे उतार लेंगे और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और क्रिस्पी है फ्रेंड्स। अब ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, आप किसी भी चीज़ से आप इसे खा सकती हैं। बहुत ही अच्छी रेसिपी है ये फ्रेंड्स। लास्ट में आप इसमें बटर लगा लीजिए और आप चाहे तो बटर लगाइए, चाहे तो ना लगाइए। बटर लगाएंगे तो ऐसा दिखेगा और सॉफ्टनेस भी सेम रहेगी। और विदाउट बटर आप देखना चाहेंगे तो वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ, बिना बटर के बिल्कुल सॉफ्ट सा है ये, बिना बटर के। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी पनीर की हम तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है टमाटर, सेम क्वांटिटी में मैंने प्याज लिया है। मेरे पास छोटी प्याज थी तो मैंने बीस से चार कर लिया, आपके पास बड़ी हो तो आप बड़ी अपने हिसाब से काट लीजिएगा। और हमें इसमें थोड़ा सा तेल डाल के हल्का सा इसे सिर्फ सौटे करना है ताकि सिर्फ सॉफ्ट हो जाए ये, और कुछ नहीं। आप चाहें तो बिना सौटे किए भी इसे ग्राइंड कर सकती हैं, लेकिन सौटे करेंगे तो इसका कच्चापन निकल जाएगा और ये खूब अच्छे से हो जाएगा। और हम इसमें कुछ भी नहीं ऐड करेंगे, सिर्फ हल्का से इसे हमें नॉर्मली सौटे ही करना है। और फिर ठंडा होने के बाद हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। कम से कम पाँच से तीन से पाँच मिनट तक हम इसे सॉफ्ट करेंगे। फिर हम इसे नीचे उतार कर ठंडा होने, जब ठंडा हमारा ये हो जाएगा फिर हम मिक्सी में डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे। गाइस, इस पीसने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, इसमें पानी भी नहीं डलेगा, बिना पानी के हम इसे ग्राइंड करेंगे। अब ये मेरे पास ये पनीर है, बहुत आप कोई से पनीर यूज़ कर सकती हैं। इसका प्राइस है सेवेंटी रुपीज़, जो मैं ट्राई करने वाली पूरा बहुत अच्छा पनीर है ये। आप कोई से भी यूज़ कर सकती हैं जो यूजुअली आपके पास हो। और हमें इसे पीस करके काट लेनी है, जितनी बड़ी भी पीस चाहिए आपको अपने हिसाब से काट लीजिएगा। और हमें इसे फ्राई तो करना नहीं है, तो ये बहुत ही अच्छी और थिक पनीर है, खूब अच्छे से इसे काटना है सॉफ्ट तरीके से।
ये हमने पनीर को, हमारी पनीर ऑलमोस्ट कट चुकी है। फ्रेंड्स, जिस भी शेप में काटना है आपको, आप काट लीजिएगा। जितना बड़ा टुकड़ा आपको काटना है आप काट लीजिएगा। मैंने इतना बड़ा लिया है। फ्रेंड्स, अब मैं ऑयल यूज़ करूँगी। जितना ऑयल उतना ही बटर। आप चाहें तो बटर को स्किप कर सकती हैं, ऑयल में ही बना सकती हैं, लेकिन बटर से फ्लेवर थोड़ा और आएगा, इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ। फिर हम इसमें एक बड़े चम्मच भर के मिर्च डालेंगे, लाल मिर्च। आप चाहें तो अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकती हैं या आप कश्मीरी लाल मिर्च भी यूज़ कर सकती हैं। मैंने नॉर्मली जो हम यूज़ करते हैं घर पर, मैंने वही ली है। इसे दो से तीन मिनट के लिए खूब अच्छे से भूनने देना है ताकि इसका कच्चापन सारा निकल जाए। और फिर इसमें जो हमने प्यूरी बनाई थी हम वो ऐड करेंगे और इसे खूब अच्छी तरीके से भूनेंगे। और हमें कुछ नहीं करना है। फिर हमने इसमें सॉल्ट डाल देना है टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना भी आपको चाहिए अपने टेस्ट के हिसाब से करना है। इसको नॉर्मल फ्लेम में ही बनाना है हमें, ना हाई नो ना लो, एकदम नॉर्मल फ्लेम, जितना भी फ्लेम होता है आपका नॉर्मल फ्लेम में आप बनाइएगा। फिर हमारा जो जिसमें हमने मसाला ग्राइंड किया था उसमें भी थोड़ा सा पानी डाल के इस मसाले को भी निकाल लेंगे हम। इसमें सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना भी आपको सॉल्ट चाहिए उस हिसाब से आप सॉल्ट भी ले लीजिए। फ्रेंड्स, नॉर्मली लोग काजू को आ, मसाले के साथ ग्राइंड कर लेते हैं, पर मैं ऐसा नहीं करूँगी। मैं ऐसे ही काजू को यूज़ करने वाली हूँ विदाउट ग्राइंड, ताकि इसका फ्लेवर अच्छा आए और लुक वाइज भी ये अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स, कसूरी मेथी अगर आपके पास हो तो आप वो भी डाल सकती हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे हरी मेथी फ्रेश एकदम यूज़ की है, कसूरी मेथी नहीं की है। एकदम फ्रेश मेथी जो होती है घर पे वही यूज़ की है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच भर के मलाई भी ऐड की हुई है। जो फ्रेश घर की मलाई हुई है, बाज़ार की मैंने नहीं यूज़ की, मैंने फ्रेश घर की यूज़ की है। और फिर हमें इसे खूब अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मेथी डालना ना भूलें फ्रेंड्स, मैंने फ्रेश मेथी यूज़ की है। आप चाहे तो कसूरी भी यूज़ कर सकती हैं, लेकिन फ्रेश ज़्यादा अच्छी लगती है। फिर आप इसमें पनीर ऐड कर दीजिएगा, जितनी भी आप चाहिए पूरी पनीर मैं इसमें ऐड कर दिया है। मैंने एक चम्मच भर के गरम मसाला ऐड किया है क्योंकि इसमें ज़्यादा मसाला डला नहीं हुआ है। सिर्फ थोड़ा सा अदरक लहसुन मैंने आधे चम्मच डाला है ताकि मसाला इसका रहे। पहले ही जो कि मैंने डाल दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। और फिर इसे खूब अच्छे से मिक्स करके कम से कम दो मिनट हमें सिर्फ सिर्फ इसे भूनना है और इसे ढक के फिर इसे सर्व कर दीजिए।
फ्रेंड्स, लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा बटर भी ऐड कर देंगे ताकि इसका फ्लेवर्स और इन्हांस हो सके। बस ये हमारा रेडी हो चुका है। अब इसे गर्म गर्म सर्व करें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी है। ओके, खुदा हाफिज़।